manchurian तो आपने बहुत तरीके की खाई होगी, लेकिन आज मैंने जैसे ये manchurian को बनाई है, इसे अगर खा लेंगे तो कोई भी restaurant वाली manchurian भी भूल जाएँगे। तो यहाँ मैंने ये 1 कप सोया बड़ी ली है। तो अभी मैं ये सारे सोया को पानी में डाल दूँगी। इसे मैंने अच्छे से गर्म करके ली है। तो अभी सोया डालने के बाद इसे हमें उबालना नहीं है, बस अच्छे से इसे अभी मैं डुबो के कुछ देर छोड़ देंगे। और ये मैंने एक पत्ता गोभी ली है, तो ये पूरा गोभी हमें यहाँ पे नहीं चाहिए, बस ये आगे से थोड़ा सा काट लूँगी और इसे ही चॉप कर लूँगी। तो जैसे गोभी manchurian के लिए हम गोभी को ग्रेट करते हैं, इसे वैसे ग्रेट करना नहीं है, बस ऐसे पतला पतला काट लेंगे, बारीक काटना भी नहीं है। ये कटिंग के ऊपर ही manchurian का टेस्ट काफी डिपेंड करेगा। तो ये सारे गोभी को मैं अभी बोल में निकाल लूँगी। अभी काटने के बाद ये लगभग 3 कप जितना होगा। तो इसके साथ में मैं एक छोटी चम्मच नमक डालूँगी और अच्छे से मसलते हुए नमक को पूरे गोभी में मिला दूँगी। इससे क्या होगा, ना सिर्फ ये पत्ते थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा, बल्कि इनमें से थोड़ा बहुत पानी भी रिलीज होगा, तो उसी से ही manchurian का मिक्सचर बन जाएगा। तो अभी इसे थोड़ी देर मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी। और इधर ये सोया भी अच्छे से फूल चुका है, तो इसे मैं पहले इस छलनी में छान लूँगी और फिर थोड़ा थोड़ा सोया को हाथों में लेकर ऐसे निचोड़ के इसका जितना हो सके पानी को निकाल दूँगी। ये देखिए, तो अभी इसे मैं मिक्सी के जार में डाल दूँगी और ऐसे ही करके सारे सोया को निचोड़ के इसी जार में डाल के इसे मैं पीस लूँगी। तो पीसने के लिए यहाँ पे आप पानी वगैरह बिल्कुल भी मत डालना, बस ऐसे ही इसे दरदरा सा पीस लेना। और इसे भी मैं इस गोभी में डाल दूँगी और इसके साथ में डालूँगी ये थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन के प्याज वाले पार्ट। तो मैंने यहाँ पे करीबन 4-5 स्प्रिंग अनियन ली थी, जिसका मैंने ये रूट वाले पार्ट को हटा के फिर ये प्याज वाले पार्ट को अलग करके चॉप करी है। प्याज के मुकाबले स्प्रिंग अनियन के इस पार्ट में मिठास थोड़ा ज्यादा रहता है और टेस्ट भी इसका काफी अलग होता है। तो स्प्रिंग अनियन में ये प्याज वाला पार्ट अगर इससे कम भी रहे तो भी आप इसे ही काट के डालना। और ये बाकी के पत्ते वाले पार्ट को चॉप करके रख दूँगी, इसे मैं ग्रेवी में यूज करूँगी। तो अब इसके साथ में मैं 2 कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक बड़ी चम्मच जितना सोया सॉस, एक बड़ी चम्मच रेड चिली सॉस, आधी बड़ी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ी चम्मच टोमेटो केचप और एक बड़ी चम्मच विनीगर डालूँगी। आप चाहे तो विनीगर के बदले एक बड़ी चम्मच नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और अब इसे मैं अच्छे से मिला लूँगी। तो गोभी को नमक मिला के अब बस 5 मिनट ही रेस्ट करना, उससे ज्यादा नहीं, फिर गोभी का पूरा क्रंच खत्म हो जाएगा। और अभी इसमें नमक भी डालना नहीं है। तो सारे चीजों को अच्छे से मिलाने के बाद अभी मैं इसमें डालूँगी 4 बड़ी चम्मच जितना कॉर्नफ्लावर और 4 बड़ी चम्मच मैदा और इसे भी अच्छे से मिला के इसे एक डो जैसा बना लूँगी। ये कॉर्नफ्लावर और मैदे का क्वांटिटी थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है। एक्चुअली ये डिपेंड करता है इस मिक्सचर से कितना पानी रिलीज़ होगा उसके ऊपर। तो देखिए, इसमें अच्छे से बाइंडिंग आ चुकी है। तो अभी इसे हमें रेस्ट बिल्कुल भी करना नहीं है। बस ये हाथों को थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे और हाथों में थोड़ा सा तेल लगा के इस मिक्सचर से ऐसे छोटे छोटे बॉल बना के इस तेल में डाल देंगे। तो कढ़ाई में जितना आएगा उतना ही बॉल्स को अभी डाल देंगे। बॉल्स का शेप आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े कर सकते हैं। और इस तेल को मैंने मीडियम गरम करके ली है। और अभी बॉल्स डालने के बाद इसे मैं लो मीडियम फ्लेम पर फ्राई करूँगी। तो जैसे ही ये तेल में थोड़ा सा सेट हो जाए तो इसे मैं थोड़ा थोड़ा करके चला दूँगी। और अगर कोई नीचे से ऐसे लग भी जाए तो अलग कर दूँगी। और इसे ऐसे ही बीच बीच में चलाते हुए चारों तरफ़ से एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लूँगी। तो देखिए, बस दो तीन मिनट में ही ये बॉल्स अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अभी इन्हें मैं तेल से निकाल लूँगी और बाकी के बॉल्स को ऐसे ही फ्राई कर लूँगी। ये बॉल्स बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है तो तेल में इसे आप ज़्यादा देर तक छोड़ना मत, फिर ये जल जाएगा। और अब फ्राई की हुई तेल में से ही करीबन डेढ़ बड़ी चम्मच तेल मैं कढ़ाई में डालूँगी और साथ में एक छोटी चम्मच जितना बारीक कटा हुआ अदरक, एक बड़ी चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और दो कटी हुई हरी मिर्च डाल के इन्हें अच्छे से तेल में चला लूँगी। लहसुन का अभी यहाँ पे कलर चेंज करना नहीं है, लेकिन कुछ सेकंड भून लेंगे तो इन सब का फ्लेवर तेल में अच्छे से आ जाएगा। तो अब मैं आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज और आधा कप बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालूँगी और अच्छे से इन्हें मीडियम फ्लेम पर कुछ देर भून लूँगी। इन सबको बहुत ज़्यादा भून के कलर चेंज करना नहीं है, बस इतना ही भूनेंगे कि ये प्याज और शिमला मिर्च थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। इससे ग्रेवी का थिकनेस बहुत बढ़िया आएगा और प्याज का मिठास भी बरकरार रहेगा। तो देखिए, अभी काफ़ी सॉफ्ट ये हो चुका है। अभी इसमें मैं दो कप पानी डालूँगी। यहाँ पे आप ग्रेवी जितना रखना चाहते हैं, पानी भी उसी हिसाब से डालें। और अगर ड्राई manchurian बना रहे हैं तो बस आधा कप पानी ही डालना। तो साथ में एक बड़ी चम्मच टोमेटो केचप, एक बड़ी चम्मच रेड चिली सॉस, आधी बड़ी चम्मच सोया सॉस, चिली फ्लेक्स दो छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच चीनी और आधी बड़ी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। restaurant वाली manchurian में वो लोग थोड़ा बहुत कलर भी मिलाते हैं, लेकिन आप इसमें ऐसे थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देना, फिर इसका टेक्सचर उससे भी बढ़िया होगा। तो अभी फ्लेम को हाई करके इस ग्रेवी में अच्छे से उबाल आने देंगे। ये देखिए, ग्रेवी में बहुत अच्छे से उबाल आ चुकी है तो फ्लेम को अभी लो कर देंगे। तो अभी ये दो चम्मच पानी में मैं एक चम्मच जितना कॉर्नफ्लावर डाल के इसका एक घोल बना लूँगी और इसे ग्रेवी में डाल दूँगी। बस ध्यान रखना इसमें कोई गुडलिया ना रहे और डालने के साथ ही साथ इसे मिला भी दूँगी, नहीं तो ग्रेवी में गुडलिया बन सकता है। और अब मैं इसमें ये सारे चॉप्ड की हुई स्प्रिंग अनियन को डाल दूँगी और साथ में ये सारे manchurian बॉल्स भी डाल दूँगी और लो मीडियम फ्लेम पर इसे मैं अच्छे से ग्रेवी के साथ मिलाऊँगी। यहाँ पे चीनी के बदले आप चाहे तो लास्ट में थोड़ी सी शहद भी डाल सकते हैं, लेकिन इसे पूरा स्किप मत करना क्योंकि ये थोड़ा सा मिठास से manchurian का तीखापन काफी बैलेंस रहता है। तो अब इसे मैं लगभग चार पाँच मिनट इस ग्रेवी के साथ लो मीडियम फ्लेम पर पका लूँगी।
ये देखिए टेक्सचर कितना बढ़िया आ चुका है और ग्रेवी भी देखिए काफ़ी ज़्यादा थिक बन चुका है। अभी इसे मैं इतना ही थिक रखूँगी क्योंकि ठंडा होते होते ये और थोड़ा सा गाढ़ा होगा। तो फ्लेम को ऑफ़ करके इसे निकाल लेंगे। तो मुझे बताना ज़रूर ये थोड़ा अलग तरीके manchurian आपको कैसी लगी। चलिए मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।